नमस्कार, मैं आरती रजक, आपका स्वागत है T V hundred national में। आज हम बात करेंगे Google का एयरटेल में निवेश पर, जिस पर Google ने लिया है बड़ा फैसला। रिलायंस जियो में निवेश करने के बाद अब आई एयरटेल की बारी। जी हां, Google ने अपनी नई पहल में भारत के दूसरे सबसे बड़े दूरसंचार ऑपरेटर एयरटेल में निवेश करने की संभावना जताई है। दूरसंचार प्लेटफॉर्म पर Google के एयरटेल में निवेश के फैसले से क्या बदलाव आएगा, एयरटेल को कितना लाभ होगा, क्या है दोनों का मास्टर प्लान, आइए देखते हैं इस खास रिपोर्ट में।
बता दें कि Google ने जियो प्लेटफॉर्म में सात दशमलव तिहत्तर प्रतिशत हिस्सेदारी तैंतीस हजार सात सौ सैंतीस करोड़ रुपए में खरीदी। Google और जियो दोनों भारतीय बाजार के लिए किफ़ायती फोर जी और फाइव जी स्मार्टफोन विकसित कर रहे हैं। इसके बाद Google ने भारतीय एयरटेल में हजार करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट का फैसला की है। कंपनी पिछले एक साल से दूरसंचार ऑपरेटर के साथ चर्चा के एक एडवांस चरण में है। रिपोर्ट के अनुसार जल्द ही Google और एयरटेल का सौदा बड़ा होने की उम्मीद है। दोनों कंपनियों ने अभी तक इस पर अपने विचार साझा नहीं किए हैं, लेकिन फिर भी यदि Google में एयरटेल निवेश प्राप्त करने में सफल हो जाता है तो टेलको इस कंपनी पर कुछ बकाया राशि का भुगतान कर सकता है। बता दें कि रिलायंस जियो ने दूरसंचार उद्योग को बाधित किया है। रिलायंस जियो की मुफ्त वॉइस कॉल और सस्ती डेटा कीमतों ने पूरे दूरसंचार उद्योग को बाधित कर दिया है, जबकि वॉइस कॉल के मामले में एयरटेल और वोडाफोन आइडिया के कुल राजस्व में सत्तर से पचहत्तर प्रतिशत का योगदान करते थे। एक टॉप एनालिस्ट ने बताया, Google के प्रवेश से एयरटेल की बैलेंस शीट में मजबूती आएगी क्योंकि यह कंपनी को रणनीतिक रूप से मदद करता है। Google डेटा एनालिटिक्स पर इनोवेशन कैपेबिलिटीज और ताकत लाता है। Google का डेटा मुद्रीकरण दुनिया में किसी भी अन्य कंपनी से कहीं बेहतर है और इसे और भी बेहतर कर सकता है। एयरटेल अपनी प्राप्तियों और लाभप्रदता में सुधार करने के लिए अपने डेटा को बेहतर तरीके से मुद्रीकृत करने में मदद करता है। इस बीच एयरटेल पैसा जुटाने के लिए उनतीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को एक बोर्ड बैठक आयोजित किया था ताकि वह वास्तविक समय से पहले सभी बकाया राशि का भुगतान कर सके। एयरटेल ने कहा, हम आपको सूचित करना चाहते हैं कि कंपनी के निदेशक मंडल की बैठक रविवार उनतीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को हुई थी, जिसमें अन्य बातों के साथ साथ इक्विटी या इक्विटी लिंक्ड या डेबिट इंस्ट्रूमेंट या उसके किसी भी संयोजन के माध्यम से पूंजी जुटाने के विभिन्न विकल्पों पर विचार किया जाएगा, जैसा कि बोर्ड उचित समझे।
और एयरटेल का निवेश बोर्ड की बैठक से पहले आता है, जिसका अर्थ है कि इस बात की बहुत अधिक संभावना है कि बाद में इस मोर्चे पर कुछ घोषणा की जा सकती है। कारोबार और निवेश जगत से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहें टीवी हंड्रेड national.